क्या खेती उद्योगपतियों के हाथ में जा रही है?
बिल्कुल नहीं, किसान की ज़मीन को कोई हाथ नहीं लगा सकता। जो किसान ये चाहता है कि उसको उसका उपज का सीधा पैसा दिया जाए, उसको हम सीधा पैसा देंगे।
नमस्कार, MH ONE PRIME की किसान महापंचायत में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वरुण गोयल। ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि जिन कृषि कानूनों को आज़ादी के बाद का सबसे बड़ा सुधार बताया जा रहा है, सरकार जिन्हें ऐतिहासिक बता रही है, विपक्ष उसे काला कानून क्यों कह रहा है? हम समझना चाहते हैं कि आखिर किसानों के मुद्दे क्या हैं और इस पर लगातार चर्चाओं का दौर जारी है। शुरुआत आज किसान महापंचायत की हम करने जा रहे हैं। Haryana के कृषि मंत्री JP Dalal हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका MH ONE PRIME की किसान महापंचायत में।
धन्यवाद वरुण जी।
जी सर, सबसे बुनियादी सवाल जो बार बार कई तरह के सवाल उठ रहे हैं, मैं सीधा मुद्दे पर ही आता हूं। क्या खेती उद्योगपतियों के हाथ में जा रही है?
बिल्कुल नहीं, खेती बहुत मेहनत का काम है, पसीना बहाने का काम है। किसान वर्ग ही इसको संभाल सकता है, कोई और दूसरा क्षेत्र का लोग इतनी मेहनत कर ही नहीं सकते, ये संभव ही नहीं है।
क्या ये माना जाए सर कि फिर खेती बाड़ी में उद्योगपतियों का दखल होने जा रहा है?
देखिए, अगर हो तो अच्छा है।
हम्म।
एक विचार करने का विषय है कि आज़ादी के बाद आज तक किसानों की हालत कितनी सुधरी है। क्या किसान सक्षम हो गए हैं? क्या खेती-बाड़ी बहुत फ़ायदे का कारोबार हो गई है? ये ज़रूर है कि किसानों ने अपनी मेहनत के बूते जो खाद्यान्न हम इंपोर्ट करते थे उसकी बजाय देश के खाद्यान्न भरने का, भंडार भरने का काम किया है। और आज हम दूसरे देशों को भी जो है खाद्यान्न एक्सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन खाद्यान्न इतनी उपलब्धता के बाद किसान की आर्थिक हालात जो होनी चाहिए थी वो नहीं हुई।
हम्म।
ये एक विचार का मुद्दा है कि इसकी वजह में, इसकी जड़ में जाना पड़ेगा कि खाद्यान्न की उपलब्धता होगी, प्रोडक्शन बढ़ गया, लेकिन किसान की हालत वैसी की वैसी है।
हम्म।
हमारे से पहले वाली सरकारों को इसकी जवाबदेही बनती है उनकी। उनको बताना, एक ही सवाल पूछना आप उनसे कि किसान की हालत आपके वक्त में सुधर गई थी?
क्या किसान सक्षम हो गया था? क्या किसान आर्थिक रूप से इंडिपेंडेंट हो गया था? या किसान की हालत कमज़ोर है? अगर किसान की हालत कमज़ोर है तो उसकी जिम्मेदार कौन सी नीतियाँ हैं, उसकी जिम्मेदार कौन सी सरकार है? तब आप पाएंगे जो आज किसान के कंधे पे बंदूक रख के जो पार्टियां राजनीति करना चाहती हैं तो वो ही जिम्मेदार हैं। उन्होंने ही शोषण किया है, उन्होंने ही किसान को बिचौलियों का बंधक बनाया है, उन्होंने ही किसान को उभरने नहीं दिया और उसी चक्कर से किसान को निकलने नहीं देना चाहते। वो ये षड्यंत्र करके कि कुछ बिचौलियों का साथ दे के किसान का नाम लेके आंदोलन भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। ये वही आदमी है जिन्होंने 60-70 साल से किसान को उभरने नहीं दिया।
सर चलिए आपकी ये वाली बात मान भी ली जाए तो क्या ये लग रहा है कि किसानों को पूरी तरह भरोसे में नहीं लिया गया या एक संवाद कायम नहीं हो पाया जैसा होना चाहिए था, जिस वजह से ये विरोध देखने को मिला?
देखिए, ये मुद्दा जो है किसानी का, हम मोदी जी प्रधानमंत्री आए तो उन्होंने छः साल पहले कहा था कि 2022 तक हमें किसानों की आमदनी को दुगना करना है और उसके लिए जो भी कुछ करना पड़ेगा, कोई कानून कायदे बदलना, किसानों की सहायता करना, किसानों के खाते में पैसे डालना, सॉइल हेल्थ कार्ड बनवाना, यूरिया पर नीमलेपन करना, मंडियों की अच्छी व्यवस्था करना, एमएसपी के भाव बढ़ाना, मंडियों पे परचेज डबल क्वांटिटी में करना, ये सारे कदम धीरे धीरे हुए हैं। और ये डाटा है कि जितना पैसे की परचेज कांग्रेस के वक्त में होती थी उससे कहीं गु, कई गुना ज़्यादा परचेज जो एमएसपी पे हुई है, उससे ज़्यादा मात्रा में पैसा किसानों के खाते में हमारी सरकार ने दिया है, उससे ज़्यादा उसके उससे भी आगे बढ़ के छः छः हज़ार रुपये, हालांकि ये मात्रा बहुत पर्याप्त नहीं है, लेकिन फिर भी एक अच्छी शुरुआत हमारे प्रधानमंत्री जी ने की है। और प्रधानमंत्री जी का पूरा लक्ष्य है जो भी हो, जिस तरह से उन्होंने अपने सारे वायदे पूरे किए हैं, चाहे वो कश्मीर की धारा 370 का हो, पैंतीस ए का हो, सी ए ए कानून का हो, राम मंदिर का हो, पाकिस्तान और चीन को मुंह तोड़ जवाब देने का हो, इसी तरह से जो उनका एक दृढ़ निश्चय है कि मुझे किसान की आर्थिक हालात को सुधारना है, उसकी तरफ उन्होंने कदम बढ़ाया है और उसका परिणाम सुखद होगा। और इस चीज़ को हमारी विपक्षी पार्टियां भी अच्छी तरह जानती हैं कि ये जो मोदी जी जिस तरह से धड़ाधड़ फैसले करते जा रहे हैं तो किसान की आर्थिक हालत को सुधारेंगे और किसान की आर्थिक हालत सुधरेगी तो भारतीय जनता पार्टी की जड़ें मजबूत होगी, मोदी जी की जय जयकार होगी और उनकी राजनीति जो है कांग्रेस की खासकर हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी और कांग्रेस बिल्कुल उजागर हो जाएगी कांग्रेस ने कि भी उसने एक षड्यंत्र के तहत किसानों का शोषण किया है।
ये ये जो दलाल साहब आशंका है कि मंडियाँ धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगी, कॉरपोरेट मंडी के बाहर औने पौने दाम में फसल खरीदेगा और एमएसपी का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, ये जो आशंका जाहिर की जा रही है कि धीरे धीरे मंडी सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, क्या इस आशंका में दम है?
क्यों कर जाएगा? मंडियां हैं, मंडियां थी, मंडियां रहेंगी। हज़ारों हज़ारों करोड़ रुपए की लागत से देश की सर्वश्रेष्ठ मंडियां हमारे प्रदेश में हैं और मंडियां तो हम ख़त्म करने के बजाय मंडियों को बढ़ा रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर की एक मंडी घरौंडा के अंदर पाँच हज़ार करोड़ रुपए की लागत से लगभग अगले महीने ही हमारा टेंडर होने जा रहा है, जो भारत की सबसे बड़ी मंडी होगी। एप्पल की मार्केट आपके पड़ोस में पिंजौर में बढ़ाने जा रहे हैं, फूलों की मार्केट हम गुड़गांव में बढ़ाने जा रहे हैं, मसाला की मार्केट हम सोनीपत में बढ़ाने जा रहे हैं। इन मंडियों में जो जो और सुधार हो सकता है वो करने जा रहे हैं। ये भ्रांति फैलाई गई कि भाई एमएसपी से बाहर परचेज होगी तो मंडियों पे असर पड़ेगा। एमएसपी पे परचेज मंडियों में होती रही है, सरकारी परचेज अभी भी मंडियों में है, पहले भी मंडियों में थी भारतीय जनता पार्टी के वक्त से और आगे भी मंडियों में रहेगी। परचेज भी बढ़ाएंगे, एमएसपी का भाव भी बढ़ाएंगे और हमारी एक नीति ज़रूर है, जो किसान ये चाहता है कि उसको उसका उपज का सीधा पैसा दिया जाए, उसको हम सीधा पैसा देंगे। आजकल क्या होता है, उपज किसान की बायर हम सरकार या एफसीआई या उसके ब्याह पे हम करते हैं और दुनिया में ऐसा कहीं नहीं है कि पैसा तीसरे आदमी को दिया जाए।
हम्म जी। हम्म।
किसान का शोषण करने का ये एक तरीका है और कांग्रेस कहती है कि इनका नाता ना तोड़ो। कांग्रेस कहती है कि व्यापारी और किसान का नाता ना तोड़ो। एक चीज़ देखिए, व्यापारी किसान को पैसा देता है, किसान को इजीली अवेलेबल हो जाती है, लेकिन उसकी ब्याज, मैं खुद किसान हूँ, मैं आड़ती भी हूँ, मुझे जानकारी भी है, तीस परसेंट चौबीस परसेंट साल का ब्याज लिया जाता है, जिससे वो उसको हमेशा कर्जे के अंदर रहता है।
हम्म।
और ऐसी नीति का हम समर्थन नहीं करते। पैसे का व्यापार करने की समर्थन हम देते। पैसे का व्यापार करना है तो आप बैंक करिए, छोटे बैंक का लाइसेंस लीजिए। हमारे बैंक जो हैं आठ परसेंट पे, छः परसेंट पे और किसानों को चार परसेंट पे पूंजी उपलब्ध कराते हैं। वहाँ से किसानों को, और ये भी नहीं है कि किसानों के केसीसी कार्ड नहीं बने, तीन तीन लाख रुपए तक के केसीसी कार्ड पे चार परसेंट ब्याज लेते हैं।
हम्म।
और Haryana के जितने किसान परिवार हैं उससे ज़्यादा बने हुए हैं। एक एक घर में बाप और बेटे ने अलग अलग अपनी जोत को अलग करा लिया, अलग अलग कार्ड बनवा रखे हैं। आज ये जो चीज़ है, मंडी के भाई मेरे कहते हैं कि हमारा नाता ना तोड़ो। मंडी आड़त का काम करने के लिए है, मंडी उपज खरीदने के लिए है, मंडी जो है व्यवस्था बनाने के लिए किसान की सहायता के लिए है। मंडी जो गलत ऊँची दर पे ब्याज पूंजी का व्यापार जो करते हैं उसके लिए नहीं है। ये आप इनको समझ जाना चाहिए और इससे किसान का ज़बरदस्त शोषण होता है और किसान इस चीज़ को समझ गया है। लेकिन कांग्रेस जो है बिचौलियों की पार्टी है। कांग्रेस समझती है कि इस तरह से किसान अगर शोषण होता रहा तो तो ठीक रहेगा और किसान को अगर आज़ाद कर दिया मोदी जी ने तो कांग्रेस के चंगुल से भी निकल जाएगा।
एक एक उदाहरण वो बार बार देते हैं सर कि 2006 में बिहार में व्यवस्था लाई गई थी और सोचा गया था कि बड़ा क्रांतिकारी बदलाव होगा। आज 14 साल बाद भी बिहार का किसान तो Haryana पंजाब में अपना धान या गेहूँ बेचने आता है। ये उदाहरण दिया जाता है कि परिस्थिति नहीं बदली।
देखिए, सारे देश के अंदर मंडियां पंजाब और Haryana की अच्छी हैं।
हम्म।
बिहार को क्यों चर्चा करते हैं? राजस्थान से देखिए, आज हमारी परचेज शुरू हुई है, साढ़े इक्कीस सौ रुपये में बाजरा हम खरीद रहे हैं।
हम्म।
राजस्थान के अंदर बारह सौ चौदह सौ रुपये में बाजरा बिक रहा है। जितनी बार आप जाके चेक कर लिए, चूरू में, झुंझुनू में, राजगढ़ में, कुछ जैसलमेर में, बाड़मेर में, बीकानेर में, ये जहाँ व्यवस्था ठीक नहीं है वहाँ पर, जहाँ बिहार में मंडियाँ थी ही नहीं, हमने मंडियाँ मंडियों को सुदृढ़ कर रहे हैं, हम मंडियों को ख़त्म नहीं होने दे रहे, हम मंडियों को और बढ़ा रहे हैं।
हम्म।
लेकिन मंडियों में होता क्या है कि एक मंडी में बीस व्यापारी हैं, तीस व्यापारी हैं या थोड़े ज़्यादा हैं, उसके इलाके, उसकी टेरिटरी है, पचास गांव है, साठ गांव है, सत्तर गांव है, वो उसी उन व्यापारियों के हाथ में उसका भाव निश्चित करना रहता है। लेकिन अगर मंडी से बाहर कोई खरीदना चाहे, किसान के लिए सीमित मात्रा में परचेजर होंगे वो अच्छा है या ज़्यादा मात्रा में वो परचेजर होंगे वो अच्छा? ज़्यादा मात्रा में परचेजर होंगे किसी भी प्रोडक्ट के, अगर एक प्रोडक्ट के सौ आदमी बोली लगाने वाले हैं, एक प्रोडक्ट के चार आदमी बोली लगाने वाले हैं, सौ वाले भाव ज़्यादा अच्छा देंगे। और किसान को अपनी उपज का भाव अच्छा देने के लिए ये व्यवस्था की गई है कि मंडी से बाहर अगर कोई व्यापारी ऊंचे रेट पर किसान की फसल को खरीदना चाहता है, इस अध्यादेश में, इस बिल में यही तो किया है। मंडी को कहीं मंडी के बारे में कोई रोक टोक नहीं किया। मंडी की चार दीवारी के अंदर मंडी का कानून है, मंडी की चार दीवारी के बाहर मंडी का कानून नहीं है।
हम्म। सर एक एक एग्जाम्पल दिया जाता है कि ये व्यवस्था यूरोप में लागू की गई थी अमेरिका में लागू की गई थी लेकिन वहाँ कामयाब नहीं हुई, वहाँ पूरी तरह सब्सिडी पे आ गए हैं वहाँ के किसान। तो फिर उसी व्यवस्था को क्या हम यहाँ लागू कर रहे हैं?
देखिए, यूरोप, अमेरिका, सौभाग्य से मैं साठ सत्तर देशों में गया हूँ और वहाँ क्या किसानी और हमारी किसानी में सारा फ़र्क है। वहाँ दस दस हज़ार एकड़ के किसान हैं, शहरों में रहते हैं, फार्म में उन्होंने लेक बना रखी है और जो पानी से उड़ने वाले हवाई जहाज़ उनके पास हैं और सारी मैकेनाइज खेती है। उस उनके किसान का हमारे दो एकड़ वाले, डेढ़ एकड़ वाले, तीन एकड़ वाले किसान का कोई वो नहीं होता। ये ज़रूर है कि किसान को सब्सिडी अमेरिका भी देता है, ये ज़रूर है किसान को सब्सिडी किसी न किसी रूप में यूरोप भी देता है और हम भी किसान को देते हैं, सहायता करते हैं। हर साल किसान को छः हज़ार करोड़ रुपए की बिजली की सहायता हम देते हैं ट्यूबवेल्स के अकेले। अगर ये घर के रेट से बिजली का रेट लिया जाए तो किसान को छः हज़ार करोड़ रुपया बिजली बोर्ड को ज़्यादा देना पड़ेगा। हम जो कस्टम हायरिंग सेंटर खोलते हैं, हम किसान के लिए मशीनरी के लिए सहायता देते हैं और खाद का जो है उसका जो मैन्युफैक्चरर है उसको भारी मात्रा में सब्सिडी जाती है, यूरिया की, फास्फोरस की या, या दूसरी खादें हैं जितनी भी हैं। और फिर जो और चीज़ों में भी पानी का जैसे है, पहले पानी के ऊपर आबियाना होता था नहरी पानी पे, उस पर हम कुछ नहीं दे, ले चार्ज करते। और Haryana तो पहला प्रदेश होगा देश के अंदर जहाँ पर ड्रिप पानी हमारे यहाँ पर्याप्त मात्रा में नहीं है, पानी बचाना ज़रूरी है। पूरे प्रदेश के अंदर जो इजराइल की टपका विधि है उस पर अगर कोई किसान जाएगा 85 परसेंट तक सब्सिडी हम देते हैं। और आजकल किसान समझ गया है कि पानी बर्बाद नहीं करना, और वो बहुत सारा खासकर दक्षिण Haryana के इलाका जो ड्रिप इरिगेशन से खेती करता है, उससे एक तो पानी वेस्ट नहीं होता, खाद भी ड्रिप के द्वारा दी जा सकती है, पेस्टिसाइड भी उसके द्वारा दिया जा सकता है, फर्टिलाइज़र भी उसके द्वारा दिया जा सकता है और उपज भी उससे बढ़ती है।
एक सर, असेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट को लेकर सवाल है कि इसके हट जाने के बाद जमाखोरी करेंगे व्यापारी और महंगाई को नियंत्रित कर पाएंगे।
देखिए, ये विषय एसेंशियल कमोडिटी एक्ट कब आया था? जब देश के अंदर पर्याप्त मात्रा में अनाज नहीं होता था, देश इंपोर्ट करता था, हम सक्षम नहीं थे कि हम इतना अनाज पैदा कर पाएँ।
1955
तब होल्डर के खिलाफ कि बाहर से भी इंपोर्ट भी करें, कोई इकट्ठा करके बैठ जाए और भाव बढ़ जाए, उसका नाजायज़ लाभ ले, उस वक्त आया था। आज तो हम हर चीज़ मोटा मोटी चाहे गेहूँ है, चाहे धान है या और चीज़ें हैं, मोदी जी की नीति की वजह से दालों में भी हम पर्याप्त मात्रा में पैदा कर रहे हैं और ऑयल सीड में भी हमारा प्रोडक्शन अच्छा बढ़ गया है। तो ये एसेंशियल कमोडिटी एक्ट जो है वो भाव को दबाने के लिए है, भाव को उभारने के लिए नहीं है। और भाव को दबाने से किसान को नुकसान होता है, भाव बढ़ता है तो किसान को फ़ायदा होता है। इसलिए ये किसान के हित में है, किसान के हित में है।
ये भ्रम है, ये भ्रम फैलाया जा रहा है सर कि नुकसान होगा।
बिल्कुल तो सारी चीज़ें ही भ्रम फैला रहे हैं।
हम्म।
कांग्रेस का काम ये है बिचौलियों का साथ देना, किसान का जो है शोषण करवाना और किसान हितैषी होने का स्वांग करना।
कुछ Haryana के किसानों के सवाल हमारे पास आए हैं सर। एक किसान आपसे जानना चाहते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लेकर मुझे समस्या है, अगर कंपनी हमें बीच में छोड़कर भाग गई तो हमें भी गारंटी होनी चाहिए कि हम कोर्ट जा सकें।
कोर्ट का प्रावधान इस देश में हमेशा ही रहेगा, जुडिशियल सिस्टम है, संविधान में हक दिया हुआ है, लेकिन उससे कोर्ट में हमारे देश में दुर्भाग्य से 10-10, 15-15 साल, 20-20 साल लग जाते हैं। किसान इतना सक्षम नहीं है कि 6 साल, 8 साल, 10 साल कोर्ट की फीस दे के वकीलों की कंपनी से लड़ाई लड़ सके। और उसी का परिणाम सिर्फ किसान का साथ देने के लिए ये कहा गया है कि भाई आप एसडीएम की कोर्ट में जाइए, 30 दिन में आपका फैसला होगा और उसके बाद भी आप संतुष्ट नहीं तो डीसी के यहाँ जाइए और आपका फैसला होगा। और Haryana का तो मैं अच्छी तरह मानता हूँ, पब्लिक के दबाव में, किसानों के दबाव में कोई भी एसडीएम, कोई भी डिप्टी कमिश्नर, चुने हुए नुमाइंदे भी किसान का साथ देते हैं, वो किसान के हित में रहेगा, कंपनी के हित में जा ही नहीं सकता।
लेकिन सर मान लीजिए अगर वो बीच में छोड़कर चला जाता है तो किसान की सिक्योरिटी है इसमें?
किसान कौन चला जाता है?
अगर वो जो
नहीं, वो इस कानून में हमने किया ही ये है, इसमें बड़ा साफ साफ कहा है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में किसान के ऊपर कोई कंपनी, किसान उसकी अपनी ड्यूटी पूरी नहीं कर पाता, किसान की ज़मीन पे कोई क्लेम नहीं करेगा, किसान के ऊपर कोई ब्याज नहीं डाल सकता, और जो उसने खाद बीज के पैसे दिए हैं या और दिए हैं सिर्फ उसी की वसूली कर सकता है, वो भी बगैर ब्याज के। लेकिन अगर कंपनी भाग जाती है तो उसको, उसको पूरे पूरे रेट के पैसे देने पड़ेंगे। मान लो कॉन्ट्रैक्ट हुआ चालीस रुपये किलो का, बाज़ार का भाव है पच्चीस रुपये किलो, तो पच्चीस रुपये किलो बाज़ार में बेचेगा, पंद्रह रुपये किलो का कम, क्लेम कंपनी पे डालेगा और ब्याज समेत उस कंपनी को पैसा देना पड़ेगा।
एक सवाल और है सर आपके लिए, किसान हैं वो पूछ रहे हैं कि एमएसपी की गारंटी को लेकर एक अध्यादेश क्यों नहीं लाया जा सकता है?
ये एमएसपी पे परचेज जो है कितने सालों से चल रही है।
हम्म।
आप एक कांग्रेस से पूछें कि बाजरे की एमएसपी है, सरसों की एमएसपी है, राजस्थान की सरकार है, उन पे एमएसपी पे कानून भी है, वो खरीद नहीं रहे।
हम्म। हम्म।
वो कांग्रेस से ये कहें कि भाई आपके यहाँ एमएसपी बाजरे की है, 2150 का भाव दिया हुआ है, आप परचेज तो करके दिखाइए। बहुत सारे देश प्रदेशों में एमएसपी होने के बावजूद भी व्यवस्था नहीं है, वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी नहीं है, और हमारे यहाँ बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर है Haryana के अंदर और पंजाब के अंदर भी, और उसी का परिणाम है कि हम एमएसपी पर ख़रीद कर ज़्यादा कर पाते हैं। सेंट्रल पूल के लिए भी चाहे गेहूं हो चाहे धान हो, हमारी ज़्यादा हिस्सा रहता है, सरकार को भी रेवेन्यू आता है, आड़तियों को भी हज़ारों करोड़ रुपए उससे मिलते हैं, मंडियों की व्यवस्था भी अच्छी होती है, मार्केटिंग बोर्ड की सड़कें भी बनती हैं। तो ये जो है बाहर मान लीजिए आज भी 40 दिन की परचेज चाहे कोई 30 दिन की परचेज है, उसके बाद भाव ऊपर जाता है नीचे जाता है, उसके लिए कोई व्यवस्था नहीं है। और इसके लिए भी विचार करके हमको ऐसी व्यवस्था हमारी पार्टी ही बनाएगी, मोदी जी ही बनाएंगे, जिससे किसान को और लाभ हो।
सर, अभी आपने भी कहा कि Haryana पंजाब की मंडियां सबसे बेहतर हैं, तो ये क्या एक माहौल है कि Haryana पंजाब में ही किसानों पर असर पड़ेगा और कहीं जगह, किसी जगह नहीं पड़ेगा, इसलिए प्रोटेस्ट भी यहीं दिखाई दे रहा है पूरे देश के मुकाबले?
ये जो प्रोटेस्ट है Haryana और पंजाब में कांग्रेसियों का प्रोटेस्ट है, उन्होंने किसान का बिल्कुल नहीं है।
हम्म। किसान का नहीं है।
किसान के पास तो फुर्सत ही नहीं है, किसान खेत में व्यस्त है, किसान को हज़ार रुपये में मजदूर नहीं मिल रहा, कपास चुगाई के लिए, बाजरा कटाई के लिए, धान की कटाई के लिए किसान को खाना खाने की फुर्सत नहीं है। सड़कों पे कांग्रेस है और यही नीति रही तो लोग परमानेंट रूप से इस कांग्रेस को सड़कों पर ले आएंगे।
लेकिन, अ, सर प-, फिर ये बताइए कि अगर संवाद ठीक-ठाक हो पा रहा है, क्योंकि ऑर्डिनेंस आने के बाद, राज्यसभा में पेश होने के बाद और अब कानून बनने के बाद आप लगातार किसानों से संवाद कर रहे होंगे, संतुष्ट हो रहे हैं धीरे-धीरे?
हमारे कम से कम 10-15 जिलों में मैंने देखा है कि कांग्रेस ने ट्रैक्टर का जुलूस निकाला है, उनको पता है कि अध्यादेश उनके हित में है।
ट्रैक्टर जलाया भी गया है।
वो ये यही तो कांग्रेस का असली चेहरा है। कांग्रेस का असली चेहरा ये है कि ट्रक के अंदर एक पुराना ट्रैक्टर ले जाके इंडिया गेट पे उसको आग लगा दी। किसान पूजा करता है अपने औजार की, दिवाली से अगले दिन जो है पूजा करता है औजार की, कसी की, फावड़े की, ट्रैक्टर की, और ये कांग्रेसी जिस चीज़ की किसान पूजा करता है उसको आग लगाते हैं।
हम्म।
जी आ, लेकिन आ, सर फिर ये बताइए कि अब जो परिस्थितियाँ बन रही हैं आपके हिसाब से क्या आने, क्योंकि अब बड़ौदा में उपचुनाव आ रहा है, क्या इस ये एक लिटमस टेस्ट माना जाए इस इस कानून को?
बड़ौदा सीट जो है आज तक हम कभी जीते ही नहीं, कांग्रेस की सीट रही है। कांग्रेस के पास खोने को है, हमारे पास पाने को है। हम पूरी उम्मीद है हमें कि जो बड़ौदा वासी हैं भारतीय जनता पार्टी को इस पर जिताएंगे। पहली बार जो है वो सरकार में हिस्सा करना चाहते हैं। विकास कार्य जो हो रहे हैं उसका भी असर है।
नहीं सर, मैं, मैं, मेरा मेरा ये कहना है कि अगर वो सीट आप जीतते हैं तो क्या उसे मोहर माना जाए कि हाँ आपके कृषि कानूनों पर मोहर है?
मनोहर लाल जी ने अच्छी की है। एक सीट से मेरी बात सुनिए, कांग्रेस ने जो हा हा हल्ला किया, देश में इतना हल्ला किया जब नोटबंदी की, और कांग्रेस ने कहा कि ये टेस्ट होगा।
हम्म।
उसके बाद जीएसटी आया, कांग्रेस ने हल्ला किया कि ये सारा ये टेस्ट है। कांग्रेस दोनों बार धराशी हुई, उसने क्या मान लिया? कांग्रेस ने क्या मान लिया? ये तो एक सीट का एक बाई इलेक्शन जो है लोकल इशूज पर होता है, इसमें कोई पूरे प्रदेश के पूरे राष्ट्र के मुद्दे नहीं आते, वो लोकल इशू पर होते हैं बाई इलेक्शन के अंदर। लेकिन कांग्रेस ने ये कहा था कि मोदी जी के खिलाफ सारा देश हो गया है नोटबंदी पे। कांग्रेस ने ये कहा था कि जीएसटी पे मोदी के खिलाफ सारा देश हो गया है, लेकिन कांग्रेस ने क्या क्या मान लिया? माफ़ी मांगेगी कांग्रेस उसके लिए?
सर ये ये वाली बात क्यों कही जा रही है कि बहुमत है इसलिए सुना नहीं जाता है, इस बिल में को लाने में जल्दबाजी की गई, इसे सेलेक्ट कमेटी में भेजा जा सकता था, दो चार बातें और सुनी जा सकती थी।
बहुमत जो है कोई सोनिया गांधी या राहुल गांधी या रॉबर्ट वाड्रा का दिया हुआ नहीं है, इस देश के करोड़ों करोड़ों जनमानस का दिया हुआ है, उसका आशीर्वाद है। और वो आशीर्वाद इसीलिए दिया है कि पुरानी व्यवस्था को बदलो, उस व्यवस्था को बदलो जिसमें किसान का साठ पचास साठ साल तक शोषण होता रहा। किसान की तरफ देखो और उसकी आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए ही ये जो है क्रांतिकारी कदम उठाए जा रहे हैं। और कांग्रेस को भी पता है, वो भी अपने मैनिफेस्टो में ये चीज़ थी, पार्लियामेंट में इन चीज़ों पर मांग करती रही है। मनमोहन सिंह के टाइम में, डॉक्टर मनमोहन सिंह के वक्त में हुड्डा साहब ने जो अपनी किताब छपवाई थी उसके अंदर भी मांग थी। लेकिन समस्या ये है कि कांग्रेस सोचती रहेगी, वो अपने जो है किसान हितैषी फैसले लेने में कभी कामयाब नहीं रही। और अब जब मोदी जी ने ये क्रांतिकारी फैसले लिए हैं तो अब कांग्रेस को चिंता हो गई है, ओहो सारा किसान वर्ग तो भाजपा की तरफ चला जाएगा, मोदी जी का दीवाना हो जाएगा और आपका बचा कुचा वोट बैंक है वो भी खिसक जाएगा, इसलिए कांग्रेस सड़कों पे।
क्या किसानों की ज़मीन खतरे में है?
बिल्कुल नहीं, किसान की ज़मीन पर कोई ऐसा कानून नहीं है, चाहे वो बैंक का पैसा हो, चाहे व्यापारी का पैसा हो, चाहे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो, किसान की ज़मीन को कोई हाथ नहीं लगा सकता। किसान की मालिक जो है खुद किसान रहेगा और किसान के ऊपर कोई कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का दबाव नहीं होगा, कोई ज़बरदस्ती नहीं होगी। आज भी तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, आज वर्बल है।
हम्म।
आज Haryana का मैं कहता हूँ दो तिहाई किसान दूसरे से खेती करवाता है, अपने गांव वाले से करवाता है, वो भी तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, रेट फिक्स हो जाता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तीस हज़ार रुपये एक एकड़ का, करनाल कुरुक्षेत्र साइड में सत्तर हज़ार है, हमारे लोहारू साइड में दस पंद्रह हज़ार है, वो कॉन्ट्रैक्ट है। और उस कॉन्ट्रैक्ट को एनफोर्स करने का अगर कोई ना दे तो कोई मैकेनिज्म नहीं है।
नहीं, लेकिन वो तो तुलना कर रहे हैं आपकी अंग्रेजों से, वो कहते हैं, वो कह रहे हैं जी अंग्रेज जिस तरह खेती करवाते थे जबरदस्ती, उद्योगपति अपनी मर्जी की खेती करवाएगा।
वो अंग्रेज आप मुझे बताइए, मुझे बताइए, मुझे मुझे बताइए, अब जो है ठेका प्रथा जो है या नहीं Haryana में, Haryana के दो तिहाई ज़मीन के अंदर ठेका प्रथा है और उसकी कोई कानून नहीं है, कोई लिखा पढ़ी नहीं है, कोई उसको कैसे एनफोर्स किया जाए, कोई सिस्टम नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सिर्फ एक चीज़ है कि भाईचारा पंचायत में उसके बारे में बैठ के फैसला किया जाता है। इसमें सारा सारा मोदी जी ने कह दिया कि कोई किसान किसी से भी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लिखित में करता है तो उसको ये ये चीज़ है, उसकी ज़मीन पर क्लेम हो ही नहीं सकता। किसान को ब्याज समेत पैसा मिलेगा और किसान के ऊपर किसी ने पूंजी निवेश कर दिया है तो एक्चुअल जो खर्चा किया है वो किसान को देना पड़ेगा।
लेकिन सर ये एक ऐसा तो मामला है जिसने पूरे विपक्ष को एकजुट कर दिया, ये तो मान लें आप।
विपक्ष अंजाम में करना रहता है, विपक्ष वही काम करता है।
नहीं, बिखरा बिखरा विपक्ष था ना छह साल से, आज तो सब इकट्ठे हो गए हैं।
वह नहीं ना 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 वो नहीं नहीं, नहीं एक बार नहीं है। विपक्ष के वही गिने चुने लोग हैं, चाहे वो कश्मीर का मुद्दा हो, चाहे वो एनआरसी का मुद्दा हो, चाहे सीएए का मुद्दा हो, कभी अवार्ड वापसी का मुद्दा हो, आदमी वही हैं। वर्दी जैसे वो होते हैं ना रामलीला के अंदर ड्रेस बदल के आते हैं, वही आदमी हैं, बार बार कपड़े बदल के आ जाते हैं, आंदोलन का नाम बदल देते हैं, लेकिन टाइम टाइम फिक्स हो जाता है क्योंकि जन समर्थन इनको नहीं है। जनता आज इक्कीसवीं सदी का नवयुवक है, इंटरनेट देखता है, सारे फेसबुक, व्हाट्सअप, सारी सोशल मीडिया पर जुड़ा हुआ है, दुनिया की सारी जानकारी उसको है। और कांग्रेस मानसिकता में है आज से पचास साठ साल पहले की। कांग्रेस समझती है कि भ्रम की राजनीति फैला के, दुष्प्रचार करके गुमराह कर दूंगी, ये कांग्रेस को गलतफहमी है। और कांग्रेस को एक चीज़ समझ लेना चाहिए, Haryana का स्वाभिमानी किसान किसी भी सूरत में रॉबर्ट वाड्रा, राहुल गांधी और सोनिया गांधी की लीडरशिप को स्वीकार नहीं करेगा। ये कांग्रेसी कितनी स्वामी भक्ति कर ले इनकी, इस परिवार की।
तो राहुल जी तो प्रोटेस्ट करने भी तो आ सकते हैं Haryana.
आए, स्वागत है, कोई भी आ सकता है।
हम्म।
राहुल को और मजाक उड़ाएंगे कि एक ऐसा आदमी आ रहा है जिसको ये जो आलू से सोना पैदा कर रहा था, मशीन ऐसी कर रहा था, एक ऐसा आदमी Haryana में आ रहा है, लोग तो इंतजार में कर रहे हैं।
आपके लिए सहज स्थिति है Haryana में सर?
बिल्कुल,
किसानों के मतलब ऐसा तो नहीं लगता।
मैं हम किसान हूँ, हमारे हमारे किसानों के संपर्क में रहते हैं, किसानों में ही रहते हैं, हज़ारों किसानों से रोज़ मिलते हैं।
हम्म। हम्म।
किसान जो है हमारे साथ है। और कांग्रेस का मैं बता रहा हूँ कि पतन की तरफ जा रही है, बुझती हुई लो है, जो आखिरी वो है लो है, ये बुझ जाएगी।
एमएसपी रहेगी, मंडियां रहेंगी,
एमएसपी रहेगी, मंडियां रहेगी, मंडियां थी, मंडियां हैं, मंडियां और अच्छी बनेगी।
इसको लिख कर देने में क्या दिक्कत है?
एमएसपी थी, एमएसपी ये अलग अलग कानून है।
हम्म।
एक एमएसपी कौन डिक्लेयर करता है?
हम्म।
जो price agriculture price and cost commission है।
हम्म।
इस अध्यादेश से वो उसका कुछ लेना देना ही नहीं है।
हम्म।
ये जो अध्यादेश आए थे, जो बिल बने हैं, ये ये ट्रेड के लिए हैं, ये वो उसके लिए नहीं है।
हम्म।
और इसकी भी कोई चीज़ चीज़ आएगी। या एक और बता देता हूँ, भारतीय जनता पार्टी हर चीज़ हर जन समर्थन के साथ चलती है, जनता के सेवा के लिए है। कोई भी अच्छा काम किसानों के लिए करना होगा तो वो मोदी जी के कलम में से होगा। कभी सो, ये सोचना भी नहीं है किसान को कि किसान को पूरा भरोसा है कि सोनिया गांधी जिसने शोषण किया है किसानों का, या कांग्रेसी जिन्होंने किसानों को एक्सप्लॉइट करके साठ साल में ये बद से बदतर हालत में पहुंचा दी है, वो किसानों का कभी भला नहीं कर सकते। भला कर सकते हैं तो एक ही है दृढ़ निश्चयी, जिसने संकल्प लिया है कि मुझे 2022 तक किसान की आमदनी को दुगना करना है।
अच्छा सर, अंत में जो जो
और जिन्होंने स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के अनुसार बहुत आए तो उसके फैसले माने हैं, और जो लागत पे 50 परसेंट जो भाव फैसले करने का एक, एक ऑटोमेटिक प्रोविज़न बना दिया है, तो वो चीज़ें की हैं, किसान इससे संतुष्ट है। और कांग्रेस के वक्त के पास मेरे पास डाटा है Haryana कि क्या होता था।
चलिए सर ये जी।
आप देखिए कि कांग्रेस के वक्त में जो एक सौ तिरपन पॉइंट चौवन लाख मीट्रिक टन अनाज पैदा था, जो एक दो हज़ार अठारह उन्नीस में एक सौ इक्कीस पॉइंट चौवालीस लाख मीट्रिक टन है। फसल बीमा का कांग्रेस ने सारा ही एक सौ चौंसठ करोड़ रुपये दिया था, हमने लगभग सताईस सौ करोड़ रुपये बांट चुके हैं, सताईस सौ करोड़ रुपये। मुआवजा जो आपदा प्रबंधन का कांग्रेस ने आठ सौ सत्ताईस करोड़ रुपये बांटा था दस साल में, हमने सताईस सौ चौंसठ करोड़ रुपये बांट चुके हैं। यू और मुआवजा जो कांग्रेस के वक्त में तीन हज़ार रुपये था, अब बारह हज़ार रुपये है। यूरिया के भाव भी देख लीजिए, दो सौ सत्तर रुपये था, अब दो सौ छियासठ है, ग्यारह सौ पच्चीस था, अब ग्यारह सौ पचास है। गन्ने का औसत उत्पादन चार कांग्रेस के वक्त में चार सौ तिहत्तर पॉइंट चौबीस लाख टन था, जो अब छः सौ उनतालीस लाख टन हो गया है। और चीनी का उत्पादन कांग्रेस के टाइम में एवरेज पैंतालीस लाख टन था, जो अब छियासठ लाख सैंतालीस परसेंट बढ़ गया। किसानों ने मेहनत की है, किसानों ने पसीना बहाया है, लेकिन सरकार किसान हितैषी फैसले लेते रही है। इसका परिणाम है, ये आंकड़े हैं। अगर इन आंकड़ों को कोई कांग्रेसी आए तो उससे पूछना कि चैलेंज करके दिखाए। चीनी की रिकवरी मैं बताता हूँ, कांग्रेस के वक्त से 10 परसेंट चीनी ज़्यादा निकलती है हमारे मिलों में। वो 10 परसेंट चीनी कहाँ ले जाते थे? मैं आपके चैनल के माध्यम से स्पष्ट बताता हूँ कि 10 साल में जो रिकवरी परसेंटेज थी उससे 10 परसेंट चीनी अब अब ज़्यादा निकल रही है। वो 10 परसेंट चीनी कुछ कहाँ खुर्द बुर्द होती थी। और इसी तरह हमारे वक्त में इक्कीस नई अनाज मंडी बनी, ग्यारह सब्जी मंडी बनी। बिजली का किसानों के लिए हमने बिजली के रेट भी अलग कर दिए। ट्यूबवेल के तो थे, प्रोसेसिंग के लिए चार रुपये पचहत्तर पैसे थे। कोई कोई कुंभी का पालन करता है, कोई और काम करता है, मछली का पालन करता है, उसके लिए। और बिजली की सब्सिडी लगभग साढ़े छः हज़ार करोड़ रुपए देते हैं।
छः छः हज़ार रुपये की तरफ से जो मोदी जी ने डाले हैं किसान किस खाते में, लगभग तेरह सौ बासठ करोड़ रुपए डाले हैं। बागवानी के लिए, हमारी फसलों के विविधीकरण के लिए ज़बरदस्त सब्सिडी है। दूध का उत्पादन कांग्रेस के वक्त में चौहत्तर लाख टन था, जो एक सौ सात पॉइंट छब्बीस लाख टन हो गया है। प्रति व्यक्ति उत्पादन 800 ग्राम था, जो 1100 ग्राम क्रॉस कर चुके हैं। ये ये डाटा बोलता है, ये रिकॉर्ड की सरकार के डाटा हैं, आरटीआई से निकल सकते हैं। हमने साढ़े चार लाख पशुओं का सौ रुपये में किसान से लेकर बीमा किया है। मुंह खुर की बीमारी से Haryana को मुक्त किया है। पचास कोरोना काल में पिछले तीन महीने में पचास लाख वैक्सीनेशन किया है पशुओं का मुंह खुर की बीमारी का। दुनिया भर के सॉइल हेल्थ कार्ड बनाए हैं छियासी लाख से ज़्यादा के, और मंडियां सुधार रहे हैं। 500 के आसपास, 470 के आसपास फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाई है। किसानों को हम मोटिवेट करने जा रहे हैं, जो अच्छे किसान हैं, अच्छी फार्मिंग करें, अच्छी अच्छी सिस्टम करें। पानी बचाने के लिए पौंड अथॉरिटी बनाई है,
ठीक है सर, आपने सारे जी ठीक हम्म, ये ये डेटा नहीं नहीं आपने डेटा बताया।
कस्टम हायरिंग सेंटर बनाए हैं, फिशरी के लिए काम किए। मैं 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 डाटा, हाँ, आप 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 जो आए उनसे ये डाटा पे पूछिए ना, जो किसान हितैषी बनने, मैं कागज़ आपको दे के जाता हूँ, ये रखिए, उनके भी ये कागज़ हैं और ये रिकॉर्ड की चीज़ है, आप इनको देखिए और जवाब फिर दीजिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ ठीक ठीक है, हाँ जी। चलिए सर, बिल्कुल आपने तमाम सवालों के जवाब दिए। बिल्कुल अंत में जो Haryana का किसान आपको सुन रहा है उसे क्या कहना चाहेंगे?
मैं किसान के सामने हाथ जोड़ता हूँ, नमन करता हूँ और खुद किसान होने के नाते मैं एक चीज़ कहता हूँ कि आप लोगों ने जो भारत के खाद्यान्न भंडार बढ़ने में, कोरोना काल में अर्थव्यवस्था को बचाने में अपना पसीना बहाकर देश की सेवा की है, आने वाली पीढ़ियाँ आपको याद रखेंगी। और मैं आपको ये भी धन्यवाद अदा करता हूँ कि इस कांग्रेसियों के दुष्प्रचार में आप नहीं आए, आप अपने खेतों में, अपनी कटाई में व्यस्त हैं और इसी तरह से आप हमारा सहयोग करते रहिए और इस कांग्रेसियों को हमेशा हमेशा के लिए सड़क पर बैठा दीजिए।
बहुत बहुत शुक्रिया JP Dalal साहब, आपने वक्त निकाला और MH ONE PRIME की किसान महापंचायत में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। क्या खेती उद्योगपतियों के हाथ में जा रही है?
बिल्कुल नहीं, किसान की ज़मीन को कोई हाथ नहीं लगा सकता। जो किसान ये चाहता है कि उसको उसका उपज का सीधा पैसा दिया जाए, उसको हम सीधा पैसा देंगे।